हाई दोस्तो नमस्कार मैं आपका दोस्त मेंदर सिंग स्वागत करता हूँ दोस्तो मुकेश मेंदर एजुकेशन चैनल पर और दोस्तो आजम देखने वाले हैं कक्सा बारा पोलिटिकल साइन्स का ठीके बूर्ड का पेपर मान लीजिएगा ठीके बूर्ड का जो पेपर बने तो इसको पहले आप देख लीजिए गा इसमें से आपको कितने कुष्ण आ रहे हैं आपकी जो है वो तैरी किस लेवल पर चल रही है इस पेपर को देखने के बाद आपको पता चल जाएगा बोर्ड का पेपर है जैसे का जैसा इसी आदार पर बढ़ने वाला है दोस्तों ठी तो इसमें देखते हैं बैड़ किस प्रकार से पूछे गए हैं या आपके सामने निर्देश लें रखे हैं और ये पुरुणांघ है असी नंबर का यानि असी नंबर का है दोस्तों यह पेपर ठीक है बीश नंबर तो आपके स्कुल में से जाएंगे और टो 80 नमबब को पेपर होगा कुल मीलार इस व हายता है नमबर को चोटल होगा ठेकर फेल से प्रπαिश नमबर पेपर के चोटल इस तरीके से 20 पेपर हों अब देखो जेखोय अब मुझे बताना जैसे लाइव क्लासышします जैसे लाइव वे समाप्ती से अपिर आप मुझे कमेंट बोक्स में बताना पई कि इसमें से कितने कुशन जो है वो आपको आ रहे हैं ठीक है चलो हम स्टार्ट करते हैं तो देखिए का दोस्तों सबसे पहले आपके सामने दे रहा है खंड ए और खंड ए के अंदर देखिए का यह परसन आपको पूंचे है जैसे निमलिकित परसनों के उतर का सई विकल्प में चेन कर अपनी उतर पुस्तिका में लिकना है यह किशन आप मुझे बताना ठीक अभी तक मैंने 11 एकला से करवा दिये दोस्तों बोड पर मैंने अच्छे से आपको समझाया है ठीक है मेरे इसाब से आप सभी के कवर हो ज किया राइट होगा बिल्कुल बाते तो छोड़ो और आंसर बताओ आप तो फटावट सभी को पता होगा दोस्तों बिल्कुल 120 राइट आंसर हो देगा बिल्कुल जिन्होंने C बताया है उनका राइट है वर्तमान में गुट नेरपक्स आंदोल में कितने सदिशे हैं तो 120 सदिशे हैं दोस्तों ठीके चलो आगे देखतें नेकस्ट किशन आगे दे रहता है कि बरलिन की दिवार खड़ी जोगी तो इसका ए जो है वो राइट हो जयेगा 1961 में बर्लिन की दिवार जो है दोस्तों खड़ी की गई थी अब आपको पूछीजे के बर्लिन की दिवार जो है वो कब गिरे गई थी तो 9 नवंबर 9 नवंबर 1989 9 नवंबर 1989 को दोस्तों बर्लिन की जो दिवार है वो गिरे गई थी ठीक है आपको ध्यान रखना है तो 150 km है, ठीक है, बिल्कुल सभी सबी से आंसर हो जाएगा, इसके बाद यह रहा है दोस्तों साप्टा सम्मंधी थे, यह भी क्वेश्चन मेंने कही बार करवाया है, दूस्तों कि साप्टा किस से सम्मंधी थे, तो आप सभी को पता होगा, साप्टा किस से सम्मंधी थे, बत में NOTE 35 में इसका मुख्यलिए की बात करूँ तो इसका मुख्यलिए की बात करूँ तो चाहिए of सदिशे हैं तो सारक में 8 सदिशे हैं दोस्तों जिसमें जो अफगानिस्तान है अफगानिस्तान वो दोस्तों 2007 में सारक का 8 सदिशे बना था आको और पूच्छा जाएगा कि जो सारक है ठीक है सारक इसका पूरणाम क्या है तो दक्षिन ACI 36 सेयोकसंग इसका पूरो नाम है सारा का ठीक है तो यह प्रमुक पॉइंट जो आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं अब मैं बात करने वाला हूं साप्टा की जो साप्टा है साप्टा का पूरो नाम क्या है तो साप्टा का पूरो नाम है दोस्तों दक्सिन ACAE मुक्त व्यापार समझो था देखो दोस्तों मैं वेसे तो मैं किशन फटापट करवा दूँगा मेरे क्या है option number right करदूँगा फटापट लेकिन option को right करने से क्या मतलब मैं extra fact बोल रहा हूँ और 100% में जो बोल रहा हूँ यहां से किशन बनने वाले हैं तो दक्षिन ACAE मुक्त व्यापार समझो था यह किसका पुरो नाम हो गया अब दोस्तों आपको और ध्यान रखना है क्या ध्यान रखना है जो साप्टा है यह कब लाया गया था तो साप्टा लाया गया था दोस्तों 2002 में साप्टा कब लाया गया था 2002 में लाईा गया था साप्टा पर हस्तकसर कब हुए थे तो साप्टा पर हस्तकसर हुए थे 2004 में कब हुए थे दोस्तो इसके अलाभा आपको और पूछ जा सकता है कि साप्टा जो कब लागू हुआ तो 1 जनवरी 2006 जोioxा डागू हुआ तो इसका राइट आंशर तीसरे का A हो जाएगा देखते हैं नेक्सտ नेक्स्ट किशग्शन हें कि कि वर्स इंद्रा गिंदी ने सोवेट संग के साथ 20 वर्स के लिए सांती की सांती मितरता की संधि की संदी पर हस्ताकसर किये थे बताओ दोस्तो बताओ इसका क्या होगा किस वर्ष इंद्रा गांदी ने सोवित संग के साथ बीस वर्ष के लिए सांती मित्रता तता सहयो कि संदी पर हस्ताकसर किये थे तो दोस्तो राइट आंसर हो जाएगा 1912 अधर में ठीक है OPS NUMBER इसका D. राइट हो जाएगा नेक्स्ट है भारत ने शुरुवाती दोर में विकास की जो नीती अपनाई उसमें निम लिकित में से एक विचार कौन सा सामिल नहीं था तो दोस्तों उधारिकन जो यह सामिल नहीं था इसका भी राइट हो जाएगा आगे देखते हैं ओप्रेशन बलुष्टार का समन्द किस राज्ये से हैं तो ओप्रेशन बलुष्टार का समन्द किस राज्ये से हैं तो दोस्तों ओप्रेशन बलुष्टार का समन्द किस राज्ये से हैं तो दोस्तों ओप्रेशन बलुष्टार का समन्द किस राज्ये से हैं ठीके इसके बात आगे हैं कि भारत में दूसरे पिछडे वरग आयों के अध्यक्स कौन थे तो भारत में दूसरे पिछडे आयों के जो अध्यक्स थे वे थे दोस्तों यहां पर आपको करना है बीपी मंडल यह थे भारत में दूसरे पिछडे वरग आयों के अध्यक्स इसके बाद देखते है परमुक नेक्स्ट किशन कि सीट यूद के समय अमेरिका और सोवित संग सोवित खेमे का विबदन सबसे पहले कहा हुआ था बताओ दोस्तों सीट यूद के समय अमेरिका और सोवित खेमे का विबदन जो है वो सबसे पहले कहा हुआ था एसिया में यूरोप में अपरिका में या लातिनी अमेरिका में देखो दोस्तों सभी मुझे इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करेंगे ठीक है इसका आंसर मुझे सभी कमेंट बॉक्स में करेंगे अपना नाम जुरूर बताए कमेंट में और सभी इसका आंसर मुझे कमेंट में करेंगे लाइव चैट में नहीं करना कमेंड में ठीक है इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट अगला क्रिशन आगे देखते हैं अगला क्रिशन है आपके सामने कि रूस में समाधवधी क्रांती जो वो किस वरस में हुई थी रूस में समाधवधी क्रांती 1915, 1916, 1917 या 1918 तो बिल्कुल सभी को पता होगा दोस्तों उनीस सटर्र इसका राइट आंसर हो जाएगा देखो दोस्तों रूसी क्रांती जिनापर बोल सभी क्रांती केवा यह क्रांती निस सटर्र में होती है ठीके इके बाद में आगे देखो आगला क्युशन कि पर्थम योजना के परारुप की बात हैं कि किस वरस जारी हुआ 1948-1950-1951 तो पर्थम पंच वर्षी योजना का परारुप किस वरस जारी हुआ था तो 1951 यानि ओप्शनमर इसका डी जो है वो राइट हो जाएगा इसके बात देखते हैं स्वेजनेर के मुद्धे पर 1956 में बिर्टे न आपको पूछा जाए कि स्वेजनेर का राइश्टी करण किस ने किया था स्वेजनेर का राइश्टी करण किया था दोस्तों आपको ध्यान रखना है गमाल अब्दूल नासिर ने दोस्तों स्वेजनेर का क्या किया था गमाल अब्दूल नासिर ने स्वेजनेर का राइश्ट में था तो दोस्तों आप सभी को पता होगा लोग दल के संस्तावक हो जाएंगे चोदरी चरण सिंग यानि ओप्स नमबर इसका जो ए है वो राइट हो जाएगा इसके बाद देखते हैं परमुग रिक्तिस्तान के हमें पूर्ति करने हैं दोस्तों एक-एक नमबर वाले संगी स्थापना हुई थी इसके बाद देखते हैं अगला क्यूशन भारत ने सन खालिस्तान में पहला परमानुप्रेक्शन किया था तो मई 1904 में दोस्तों भारत ने अपना पहला परमानुप्रेक्शन किया था दूसरा 1900 में में किया था फोकरन जैसल मेर के अंदर इसके पाद देखते हैं नेक्स्ट केशन दोस्तों कि 1957 में खालिस्तान राज्ये में भारती कम्मुनिस्ट पार्टी की अगुवाई में एक गटबंदन सरकार बढ़ी इसको पीडिये को इदर लेके आ जाते हैं मेरे प्रोफाइल को चलो अब देखते हैं 1997 में खालिस्तान राज्य में भारती कम्मुनिस्ट पार्टी की अगुवाई में एक गटबंदन सरकार बनी किस प्रकार के सरकार बनी गटबंदन सरकार तो बताओ 1997 में खालिस्तान राज्य में यानि कौन सा राज्य था केरल राज्य था कौन सा राज्य था दोस्तों केरल रा का है कि नार्वे के खालिस्तान स्विक्त राइश्टिसंग के पहले मासचिव बने थे तो नार्वे के कौन बने थे दोस्तों आपको पता होगा ट्राइगव ली कौन बने थे दोस्तों ट्राइगव ली जो है ट्राइगव ली ये नार्वे के स्विक्त राइश्टिसंग के वर्तमान मासचीव को आने तो संक्ट राइश्टे संग के वर्तमान मासचीव की बात करे तो एंटोनिया गुटेरस को आने दोस्तो एंटोनिया गुटेरस ये जो है ये वर्तमान मासचीव है ठीक है इसके बाद मैं आगे बात करता हूँ आगे दे रखा है देखो दोस्तो ब बुनियादी धाचचा है तो आप इसमें क्या कर देंगे केशंवानंद भारती केशंवानंद भारती यांदे मुखाती मुखदे में सरवस्यन ले ने फ्याचल सविदान एक क्या है बुनियादी धाच्चा है ठीक ed । इसके बाद देखते हैं अगला किशन वरस खालिस्तान में बामसिप का गटन हुआ था बामसिप का गटन कब हुआ था 1948 में बामसिप का गटन होता है बामसिप का पूरा नाम पूछे तो बेकवेड एंड माइनुरिटी कम्यूनिटी एंप्लाइज फेडरेशन ये बामसिप का क्या है पूरा नाम है वेरी इंपोर्टे मैंने बूर्ड पर करवाया है ठीक है यह आपको बूर्ड नजर आ रहा है इस बूर्ड पर मैंने कई बार करवाया भी है ठीक है और सोग तरेपी का मतलब आगात पहुंचा कर उपचार करना चोट पहुंचा कर उपचार करना ठीक है जब सोवे संग का पतन हो जाता है तो साम कि सोवेत अर्थ्वेष्टा का फालन करते हैं, वो दूसरी दुनिया के देश कहा आता है, पहली दुनिया अमरिका, दूसरी दुनिया सोवेषंग, आगे हैं, कि सोवेषंग के विगटन का अंतियम और सरवादीक तात्कालिक कारण कौन सा था, सब मेरे से करवाईये, करन की निती चलाते हैं लेकिन वो कामयब नहीं हो पाती है इसके लावत सवतनतर राज्यों के राश्ट्रकुल में कौन सा देश सामिल थे ठीक यह सब करवा रखे दोस्तों बिल्कुल आप मुझे बताना के वे आपको कितने क्यूशन इसमें से आ रहे हैं हैगमेनी सब्द का अर्थ क्या है ओप्रेशन इरा की फिर्डम क्या था क्यूटो प्रोटोकॉल का लक्षे क्या है सब मैंने करवा दिये बिल्कुल दोस्तों ठीके वीशु के साजी संपदा का आकार गटने के दो कारण बताओ वीशु सामाजिक मंस के कारी करता किसका विरोध करते हैं इसके के लावा दोस्तों आर्थिक वेश्विकरन का एक लाब बताओ ताड़ी विरोधी आंदुलन का नारा क्या था दलित पैंतर्स ने कौन से मुद्दे उठाए थे अब जिसे खंड बेके अंतर लगूत रात्मक परसन पूछे हैं जो हम कई बार करवाती भी है देखेगा वर लिकें आगे भारत और पाकिस्तानके बीज विवाद के रहता है तीकए कभी सिमा विवात और नदी duo in को मूद्द्धे आपको बताने हैं or किमिताते मूल्वासी सब्सक्राइब मूद्दस और masa मूजूदा समयं से gaarde कि ही बीज्द्दक पर योगदाना है धाये बारat व हुटान के मध्य सेयों के दो शेत्र बताओ और भारत की स्विक्त राष्ट संग की सुरुक्षा प्रिशत की इस्ताई श्यदेश्या के समर्तन में दो तरक दीजिए ठीक है और परतम आम चुनाओ को सपल बढ़ने के लिए चुनाओ आयों के दो कारिये बताओ वेरी इंपोर परकार सक्ष्य भागीदारी निवाय थी भारत में पुर्वतर के राज्यों में राजनिती में कौन से मुद्द्य हावी रहे हैं दर्वीड आंदुलन की मुख्य परमुग मांगे कौन से थी और यह हैं खंड से और खंड से में आपको इस परकार से पूचे परसन है कि बा तो देखो पेपर तो आपके इसी प्रकार से बढ़ने वाला है दोस्तो ठीक है और ये खंड दे हैं जिसमें पूंचाए कि सीत यूद का अर्थ बताओ और सीत यूद के दाइरे इसमें वारत की भूमिका का उल्ले करना है ठीक है आप देख सकते हैं दोस्तो वेरी करवाई उसी प्रकार आपको करना है दोस्तों केवल घूमा फिराकर इसमें भी परसन पूछे कि आप देख सकते हैं भारत वी बजन के परिणामों का उल्ले करना है रजवाडों के विले में सरकार के नजरियों पर लेख लिखिए ठीक है तो निबंद आत्मक्यूशन के अ दोस्तों आप का बौड़ घाप Can you loosen अ वाउना tapping आपकोँ है मुझे कमेंट में बोक्स बताना दोस्तों których में अगर नहीं भी आते हैं तो घबरने की जरुत नहीं यह दूस्तों इसी आधर पर बणने वाला हैं इसी आधार बाणने वालना हैं ठीक है ओ गर मैं और मैं आप करवा रहा हूं ठीक है तो मैं कोशिश करूंगा दोस्तों एक्जाम से पहले पहले आपकी जबर्दस त्यारी करवा दूंगा ठीक है अगर आपको वीडियो अच्छा लगए तो लाइक करें और चैनल पर नए है तो जुरूर सब्सक्राइब करें मैं मिलता हूं वापस आपक नेक्स्ट वीडियो में तब तके लिए जय हिंद जय बर्द ओके थेंक्यू